आज मैं आलू और मेथी की रेसिपी लेके आई हूँ, वो भी बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से और हेल्दी, बिना मसाले के, और बहुत ही चटपटा बनके तैयार होगा। इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। सर्दियों का मौसम मौसम है तो सब्जियाँ बहुत ही आसानी से मिल जा रही हैं। तो चलिए मेथी आलू की रेसिपी शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे, उसके बाद आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच कटा हुआ बारीक लहसुन डालेंगे, उसके बाद बारीक एक इंच कटा हुआ अदरक डालेंगे, उसके बाद थोड़ा सा हींग डाल देंगे। हींग डाइजेशन के लिए भी सही रहता है और सब्जी के स्वाद को भी बढ़ा देता है। अभी अच्छे से सारे भून चुके हैं। इसके बाद इसमें मैं कटे हुए चार आलू डालूँगी। आलू को भी अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। जब तक आलू फ्राई होगा तब तक थोड़ा सा पक भी जाएगा। उसके बाद इसमें मैंने जो ना हल्दी डाला था वो वीडियो स्किप्ट हो गई है, तो आप हल्दी डालिएगा और बाकी मैंने कोई मसाला नहीं डाला है। उसके बाद यहाँ पर मैंने 200 ग्राम मेथी को काट करके डाल दिया है। मेथी को पहले अच्छे से धो लिया था तीन चार पानी, उसके बाद इसको जो है मैंने बारीक बारीक काटे थे, काट के मैंने धुलती। उसके बाद इसको मेथी को भी मैंने अच्छे से इसमें भून लिया है और मेथी की क्वांटिटी आप देखेंगे कि कम हो चुकी है गलने की वजह से। अब उसी अनुसार इसमें मैं नमक डालूँगी ताकि नमक ज़्यादा ना हो, तो स्वाद अनुसार यहाँ पे हमने नमक भी डाल दिया है। अब इसको हम ढक के पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। पाँच मिनट ढक के पकाने के बाद देखेंगे आलू एकदम अच्छे से पक गई है और सॉफ्ट भी हो चुकी है, लेकिन अभी इसमें मॉइस्चर है, पानी है, तो इसको हम थोड़ा और चला के और लो फ्लेम पे ढक के हम पकाएंगे और चेक करेंगे कि हमारी सब्ज़ी पकी है कि नहीं पकी है। यहाँ पे आलू अभी थोड़ा हल्का फुल्का कच्चा है, तो हम ढक के इसको लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। उसके बाद ये देखेंगे कि ये सब्ज़ी बिल्कुल ही परफेक्ट तैयार हो चुकी है। बीच बीच में हमारी वीडियो थोड़ी स्किप्ड हो चुकी है। बिल्कुल ही परफेक्ट ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है, खाने लायक हो गई है। आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। इस सब्ज़ी को आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं और पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। इस तरीके से एक बार अपने घर में बनाइए, बहुत ही हेल्दी है क्योंकि इसमें कोई मसाला नहीं है। वीडियो कैसी लगी लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।